Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, लास्ट क्लासेस में हम लोगों ने डिमांड चैप्टर स्टार्ट किया था और फर्स्ट क्वेश्चन हमने मीनिंग ऑफ डिमांड डिस्कस किया, second question law of demand और एक्सेप्शंस ऑफ डिमांड। इन क्वेश्चन को कवर करने के बाद आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे explain the causes behind the law of demand या reasons behind the law of demand. बच्चे क्वेश्चन का मतलब क्या, पहले क्वेश्चन आप समझ लें, उसके बाद फिर मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं। बच्चे आप सभी बच्चे लास्ट क्लास में समझ चुके हैं law of demand के बारे में। Law of demand आप समझ चुके हैं कि कमोडिटी, लाइक मान लें कि कमोडिटी एक्स है और इस कमोडिटी का और इस कमोडिटी का अपना एक प्राइस है और इसकी अपनी एक क्वांटिटी है या अपना एक इसका डिमांड है। प्राइस को पी से रिप्रेजेंट करेंगे, डिमांड को क्वांटिटी से रिप्रेजेंट करेंगे। तो law of demand के बारे में डिस्कशन कर रहा हूं मैं कि law of demand में एक कमोडिटी, कोई भी कमोडिटी हो सकती है, आइसक्रीम, चॉकलेट, आपके मन में जो आ रहा है वो, तो उसको मैं लेट कर लेता हूँ एक्स कमोडिटी है, उसका अपना एक प्राइस लेवल है और उस कमोडिटी की अपनी एक डिमांड लेवल है। जनरली आप यही आप लोग ने ऑब्जर्व किया, जनरली ऐसा होता भी है कि कमोडिटी का प्राइस अगर राइज होता है, इंक्रीज होता है कमोडिटी का प्राइस, तो आप देखते हैं कि उसकी डिमांड, उस पर्टिकुलर कमोडिटी की डिमांड क्या हो जाती है, फॉल हो जाती है। और जैसे ही प्राइस फॉल होती है बच्चे किसी भी कमोडिटी की, तो उसकी डिमांड क्या हो जाती है, डिमांड उसकी बढ़ जाती है। जनरली ऐसा ऑब्जर्वेशन आप लोगों ने किया होगा। कोई भी आर्टिकल हो, प्राइस अगर राइज हो रही है तो डिमांड उसकी फॉल होगी और प्राइस अगर फॉल हो रहा है तो डिमांड उसकी राइज हो जाएगी। तो प्राइस में चेंज आने से कमोडिटी की डिमांड पे इंपैक्ट आता है। कोई भी कमोडिटी है, अगर उसके प्राइस में चेंज आ रहा है तो उसका इंपैक्ट उसके डिमांड पर देखने को मिलेगा आपको। क्लियर है? और कैसा इंपैक्ट देखने को मिलेगा, इनवर्स इंपैक्ट देखने को मिलेगा। प्राइस जिस डायरेक्शन में मूव हो रहा है, डिमांड उसके अपोजिट डायरेक्शन मूव होगा। प्राइस अगर increase, demand decrease, price decrease तो डिमांड इंक्रीज। तो आप ये ये तो बोलते हैं कि इसके बीच में कैसा relation, there are inverse relationship between the price of commodity and demand for commodity, ये बोल सकते हैं आप।
There are inverse relationship between price of given goods and demand of itself. Clear है बच्चे? इसको हम क्या बोलते हैं? इनवर्स रिलेशन बोलते हैं। इसको हम बच्चे क्या बोलेंगे? इनवर्स रिलेशन बोलेंगे। तो कमोडिटी एक है, कमोडिटी एक्स, इसका अपना एक प्राइस है, अपना एक डिमांड है। जनरली आप लोगों ने ये ऑब्जर्व किया है कि प्राइस अगर राइज होगी तो डिमांड क्या होगा इसका? फॉल, और प्राइस जब फॉल होगा तो डिमांड क्या होगा इसका? इंक्रीज। तो जनरली हम ऐसा बिहेव करते हैं, तो जो जनरल बिहेवियर होता है उसको हम लॉ बोलते हैं। क्लियर है बच्चे? तो ये इसको कहते हैं law of demand, कि कमोडिटी की price increase, demand decrease, and price decrease तो डिमांड इंक्रीज। तो देख रहे हैं प्राइस जिस डायरेक्शन में मूव हो रहा है, डिमांड उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव होता है, कोई भी कमोडिटी हो। प्राइस फॉल हुआ तो डिमांड राइज हो गया, तो इसको हम अपोजिट रिलेशन भी कहते हैं, इनवर्स रिलेशन भी कहते हैं, नेगेटिव रिलेशन भी कहते हैं, इनडायरेक्ट रिलेशन भी कहते हैं। क्लियर है? एक ही बात है सब कुछ, ठीक है। मैंने लास्ट क्लास में इसको लिखवा भी दिया था। तो इनवर्स रिलेशन भी इसको कहते हैं हम, और इसको हम क्या बोलते हैं? नेगेटिव रिलेशन, और इसको हम क्या बोलते हैं? अपोजिट रिलेशन। ठीक है बच्चे, और क्या कहते हैं इसको हम? Indirect relation. ये समझ में आया बच्चे आपको? तो law of demand तो पता लग गया आपको क्या होता है। आप बताओ law of demand में कैसा बिहेवियर रहता है जनरली कंज्यूमर का? प्राइस अगर राइज होगी तो डिमांड डिक्रीज, और प्राइस अगर डिक्रीज होगी तो डिमांड इंक्रीज, ऐसा बिहेवियर होता है। ठीक है, ये तो law of demand है, आप भी जानते हैं, शायद पहले से भी जानते होंगे आप इस बात को। अब क्वेश्चन ये है कि हम ऐसा बिहेव क्यों करते हैं कि प्राइस अगर राइज हो रही है तो हम डिमांड क्या कर रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं, और प्राइस अगर डिक्रीज है डिमांड इंक्रीज कर रहे हैं। ऐसा तो करते हैं हम, मैं आपके एग्री हूँ बिल्कुल आपके साथ में, पर हम ऐसा बिहेव क्यों करते हैं? तो what is the reason behind the law of demand. Next question समझ में आया क्या है? क्लियर है? क्वेश्चन देखो, explain the causes behind the law of demand. जो law of demand है उसके पीछे क्या रीजन है, क्यों ऐसा कर होता है, या फिर why is there inverse relationship between the price of the commodity and its demand. Clear है बच्चे? क्वेश्चन समझ में आया आपको? Law of demand क्या होता है इसमें वो नहीं बताना आपको, law of demand में इनवर्स रिलेशन क्यों होता है ये बताना है, law of demand ऐसा क्यों होता है उसके पीछे रीजन देना है आपको। तो फर्स्ट रीजन बच्चे क्या है, law of diminishing marginal utility. First first क्या है? Law of diminishing marginal utility. अब इसमें सबसे पहले एक एक करके समझिएगा आप, लॉ का मीनिंग क्या होता है। लॉ का मतलब हिंदी में कहते हैं सिद्धांत या नियम। लॉ ये नियम है भाई, आपने नियम को तोड़ दिया, लॉ ब्रेक कर दिया आपने। लाइक डे में रोशनी होती है और नाइट में अंधेरा होता है, ये ऐसे ही रहता है जनरली, है ना। ये क्या है? ये लॉ है, इसको हम क्या बोलेंगे? लॉ, जो कि नियम है। तो डिमांड का भी अपना एक लॉ है कि प्राइस अगर इंक्रीज होगा तो डिमांड डिक्रीज, प्राइस डिक्रीज होगा तो डिमांड इंक्रीज। तो लॉ का मीनिंग पता लगा। डिमिनिशिंग का मतलब बच्चे क्या होता है? कॉन्टिन्यूसली फॉल होना। डिमिनिशिंग का मतलब, डिमिनिशिंग का मतलब क्या होता है बच्चे? कॉन्टिन्यूसली फॉल होना, गिरना। और marginal utility, marginal utility means क्या होता है? सेटिस्फैक्शन। इसका मीनिंग क्या हुआ? सेटिस्फैक्शन। क्लियर है बच्चे? बात समझ में आया आपको? तो आपको समझ में आना चाहिए कि लॉ ऑफ डिमिनिशिंग सेटिस्फैक्शन मतलब कि एक ऐसा लॉ है जिससे कि हमारा सेटिस्फैक्शन का नेचर कैसा होता है? डिमिनिशिंग नेचर का होता है हमारा सेटिस्फैक्शन का। ऐसे लॉज हैं, मैं आपको एग्जांपल के लिए क्लियर कर देता हूँ। लाइक आप एक आइसक्रीम, आपको इस समय आपका बहुत मन कर रहा है कंज्यूम करने का, लाइक आप कहते हैं सर आइसक्रीम कंज्यूम करने का मन कर रहा है, मैं चलो आओ आपको आइसक्रीम खिलाता हूँ। एक आइसक्रीम आपको खिलाया, आप बड़ा इंटरेस्ट लेकर आपने खाया, मैंने आपसे फीडबैक लिया भाई कैसा लगा, आपने कहा सर बहुत अच्छा लगा, तो सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिला एक। मैंने कहा ठीक है एक और आइसक्रीम दो भैया इनको। आपने नेक्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम किया, भाई कंज्यूमर तो वही है, आइसक्रीम की क्वालिटी भी सेम वही है, प्राइस वगैरह भी सब वही है, टाइम भी वही है। सेकेंड आइसक्रीम आपको कंज्यूम करा तो मैंने बोला अब कैसा लगा? कह सर अभी भी अच्छा लगा है। मैं चलो फर्स्ट से कंपेयर करके बताओ, पहला वाला अच्छा था सेकंड वाला, मैं सेम क्वालिटी सर्व करा है, क्वालिटी मैंने चेंज नहीं किया। तो मैंने बोला फर्स्ट वाला अच्छा लग रहा था सेकंड वाला, कह सर दोनों अच्छे लग रहे थे, बट ज़्यादा अच्छा कौन लग रहा था? क्योंकि सर फर्स्ट वाले में ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिला था, सेकंड वाले में मिला है बट फर्स्ट से कंपेरेटिवली लेस है।
थर्ड में मैं चलो एक आइसक्रीम और कंज्यूम करो, तो कहो सर हाँ मज़ा तो आ, आ रहा है, लेकिन सर थोड़ा सा अब सेकंड से भी कम सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, एंड सो ऑन। एक टाइम पर आप ऐसे कर दोगे कि सर अब नहीं खाना सर, मैं नहीं नहीं अब खाना पड़ेगा आपको, कि सर अब नहीं खाना, तो हाथ जोड़ रहा हूँ मुझे घर जाने दो, अब मैं नहीं खा सकता हूँ। वो नहीं नहीं एक और खाना, कर सर अब मैं नहीं, मुझे नहीं खाना, मुझे नहीं है। इसका मतलब है कि एक टाइम पर आपको उससे कोई सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिल रहा। मैंने फोर्सफुली खिला दिया तो हो सकता है कि आपकी हेल्थ पे इसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ जाए। चलो हम आइसक्रीम से आपको समझ में नहीं आया तो मैं एक, एक ग्लास ऑफ वाटर से समझाता हूँ आपको। कभी कभी आपने देखा होगा ऐसी सिचुएशन हर किसी के लाइफ में कई बार आई है कि बहुत तेज प्यास लगी हो आपको और काफ़ी देर से आपको पानी नहीं मिला हो, और आपको बस पानी मिल जाए तो आप बहुत सारा पानी पी लेंगे। तो जब आपको पानी मिलता है तो आप एक ग्लास पानी पीते हो कितना मज़ा आता है ना। सेकंड ग्लास, थर्ड ग्लास, एक टाइम पे होता है ना, रुक रुक जाते हो। धीरे धीरे आपका उससे जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो क्या होने लग जाता है, कम होने लग जाता है। तो सेटिस्फेक्शन लेवल कम होने लग जाता है, इसी को बोलते हैं डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी। और ऐसा सिर्फ कोई पर्टिकुलर एक कम्युनिटी के साथ में या किसी भी कम्युनिटी के साथ में ऐसा ही बिहेवियर हमारा, हाँ सिर्फ एक कम्युनिटी के साथ में ऐसा बिहेवियर है, कोई सी कम्युनिटी ले लो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कंटिन्यूसली कंजम्पशन करोगे तो सेटिस्फेक्शन लेवल आपका फॉल होगा कोई सा भी। तो ये तो लो हो गया। तो समझ में आया law of diminishing marginal utility means क्या है? ये पहले क्लियर है आपको कि किसी भी कमोडिटी का कंटिन्यूसली कंजम्पशन करोगे तो नेक्स्ट यूनिट से जो सेटिस्फेक्शन लेवल है लास्ट यूनिट के कंपेरेटिवली फॉल होगा, डिक्रीज होगा, डिमिनिशिंग होगा। इसी को हम क्या बोलते हैं, law of diminishing marginal utility. ये बात समझ में आपको आई, क्लियर है, कोई डाउट? अब आपका माइंड में क्वेश्चन है इसका law of demand से क्या कनेक्शन है। चलो एग्जाम्पल समझते हैं। देखो पढ़ने को तो पढ़ोगे, एक रीडिंग में समझ में आ जाएगा, आंसर लिखना भी आपको खुद है। बेसिकली अब तो आप इलेवंथ क्लास, इलेवंथ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, फर्स्ट ईयर हो गया, सेकंड ईयर हो गया, थर्ड ईयर हो गया, और खासकर मैं बात कर रहा हूँ business economics के अब स्टूडेंट आप लोग हो चुके हैं। अब तो आप लोग ग्रेजुएशन के एंड पर आ चुके हैं। तो अगर आप लोग देखते हैं इस चीज़ को तो यहाँ पर आपको तो अब आंसर मेकिंग करना होता है। जनरली वो अब टाइम नहीं रहा कि आप टेंथ के, नाइन्थ के, एट्थ के बच्चे हैं जहाँ पर आप लर्न करेंगे, रट्टा मारेंगे, उसको लिखेंगे, चाहे समझ में आए या नहीं आए। यहाँ तो आप लिख ही नहीं पाएंगे, इतने सारे पेजेस आपको लिखने होंगे और इतना रट्टा ही नहीं मार पाओगे। अब फाइनली आप ग्रेजुएट होने वाले हैं तो आप अपने आंसर्स को क्या करेंगे, मेकिंग करने। तो अब वो कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा तो एक रीडिंग में ही वो कनेक्ट हो जाएगा, उसको फिर आप लिख सकते हैं। अगर टू the point लिखना है, मतलब वही चीज़ें लिखनी है जो कंटेंट की रिक्वायरमेंट है, और आप उसको लिख रहे हैं तो आपको मार्क्स मिलेगा। बट आप पूरा ही लपेट लपेट के कुछ ना कुछ लिख रहे हैं, कोई इसका कॉन्सेप्ट से कोई लेना देना नहीं है, तो हाँ तो आपको उस केस में मार्क्स नहीं मिलेगा। अगर आप इकोनॉमिक्स को एस एस टी बनाओगे तो मतलब जीरो मार्क्स मिल जाएगा, चाहे आप तीन पेज लिख दो।
तो पहले कॉन्सेप्ट को तसल्ली से समझ लीजिए, एक रीडिंग में समझ में आ जाएगा। चलिए, मेरा सवाल अभी भी यह है कि हम जब प्राइस हाई होता है तो डिमांड हम लो करते हैं, जब प्राइस डिक्रीज होता है तो डिमांड हम इंक्रीज कर देते हैं, ऐसा क्यों करते हैं? अब जरा समझें रीजन के लिए। बच्चे, हम किसी कम्युनिटी का ना समझिएगा क्या है। बेसिकली आप किसी भी कम्युनिटी की कितनी यूनिट का कंजम्पशन करेंगे ये किस चीज़ पर डिपेंड करता है? भाई कोई कम्युनिटी का कितनी यूनिट का कंजम्पशन करेंगे, लाइक दो आइसक्रीम खा ली, एक कोल्ड ड्रिंक पी ली, या कभी, ये किस चीज़ पर डिपेंड करता है? आप कह रहे हैं आपके वांट्स पे। किसी कम्युनिटी का, किसी भी कम्युनिटी के कितनी यूनिट का कंजम्पशन करेंगे ये डिपेंड किस पे करता है? आपके वांट्स पे। अगर आप ऐसा करते हैं, कहते हैं, तो आप कहीं ना कहीं रॉन्ग भी हैं। कैसे, जरा समझिएगा। गोलगप्पे खाएंगे आप, एक प्लेट गोलगप्पे खा के निकल जाते हैं, पांच गोलगप्पे खाए और चले गए। वही गोलगप्पे अगर दो रुपये का हो तो अब आपकी वांट्स कैसे बड़ी हो गई हैं? आप बोल दोगे एक प्लेट और लगाओ, तो अब एक प्लेट और लगाओ, तो भैया प्राइस कम हो जाने से वांट्स थोड़ी फ्लक्चुएट होगा। तो अगर आप किसी कमोडिटी की कितनी यूनिट का कंजम्पशन करेंगे ये डिपेंड सिर्फ आपके वांट्स पे करता है। तो प्राइस कुछ भी हो, जो वांट्स है उतना ही कंजम्पशन करोगे आप। तो कहीं ना कहीं आपके सिर्फ वांट्स पे ही चीज़ें डिसाइड नहीं होती कितने यूनिट का आप कंजम्पशन करेंगे। मेरी बात समझ गए? एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, अपनी एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ, ऐसे समझाने के लिए बनाया कहानी। भाई साहब क्या हुआ कि मैं एक बस में बैठा, और आपको पता ही है दिल्ली में बस कितनी देर रुकती है, रुकती है ही नहीं, चलते चलते रुकती है, रुकते रुकते चल जाती है, यही इतनी ही रुकती है दिल्ली की बस। और गर्मी में किसी तरीके से मैं ढूंढ ही रहा था कि भाई मैं दो तीन घंटे से बिल्कुल पैंतालीस सैंतालीस डिग्री के टेम्परेचर पे पानी सोचा था कहीं दुकान वुकान दिखेगी तो पानी लेकर के पीऊँगा। उतने में मेरे जो मुझे बस जाना था वो वैसे भी बड़ी मुश्किल से उस रूट पे आती है, मुझे बस दिख गई और मैं उस बस पे बैठ गया भाई कि भाई फिर बस पता नहीं कब आएगी, पहले बस पे बैठ जाते हैं। अब बस पे बैठ तो गया, मेरा घर डेढ़ घंटे दूर है। अब प्यास लगी जा रही है भाई, प्यास तो लगी जा रही है। अब मैं क्या करूं बताऊं, उतरूंगा तो बस तो उतना वेट करेगी नहीं मेरा, वेट करना पड़ेगा डेढ़ घंटे का। तो आप सोच सोच सकते हो प्यास कितने किस लेवल पे पहुंची हुई है, थर्स्टी लेवल क्या है, है ना। मैंने फिर भी किसी तरीके से डेढ़ घंटा कैसे भी करके कंट्रोल करा। फाइनली मैं अपने बस स्टॉप पे आया, उतरा। जाहिर सी बात है बस मेरे घर थोड़ी जाएगी, स्टॉप पे रहेगी। मैं बस स्टॉप पे उतर गया और जब मैं बस स्टॉप पे उतरा तो मैंने बोला भैया घर तो बाद में जाया जाएगा, पहले पानी ढूंढा जाए, क्योंकि अब और कंट्रोल नहीं कर सकते। नॉर्मली जो पंप करके पानी देते हैं मशीन से, वो मुझे दिखे बस स्टैंड के अगल बगल में कहीं दिखे, और दूर दराज में कोई और ऑप्शन था नहीं मेरे पास में, कोई शॉप अब है नहीं भाई, रोड है पूरा वो, कहीं मैं पानी की बॉटल वॉटल खरीदूँगा तो ऑप्शन ही जो है वही एक ऑप्शन है मेरे पास में। मैं गया भाग करके, भैया एक गिलास पानी कितने का है? वो कहता है कि भैया सौ रुपये का है। मैं कहता हूँ यार सौ रुपये का, लेकिन मेरा घर अभी भी वहाँ से चार पाँच छः किलोमीटर दूर है, मुझे अभी कुछ रिक्शा उक्शा लेकर के वहाँ से जाना है, बट जान पे आ चुकी है मेरे, वांट्स बहुत हाई है मेरी। और आपको पता है ना कि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल किस पे डिपेंड करता है, कि हम कितना सेटिस्फाइड होंगे किसी कमोडिटी से, वो किस पे डिपेंड करता है, उसकी क्वालिटी पे या हमारी वांट्स पे? हमारी वांट्स पे। बहुत तेज प्यास लग रही होती तो पानी का मज़ा बहुत अच्छा आता है, प्यास कम लग रही हो तो पानी का मज़ा कम आता है, प्यास नहीं लग रही होती तो पानी का मज़ा नहीं आता है। तो आपको कितना मज़ा आएगा ये डिपेंड किस पे कर रहा है, आपको कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा किससे डिपेंड किस पे करता है, वांट्स पे, है ना बच्चे? तो भैया वांट्स का लेवल तो काफ़ी हाई है, इस टाइम पे पानी चाहिए, सौ रुपये गिलास पानी है, क्या करूँगा, लेना पड़ेगा भाई, क्या कर सकते हैं, जान है तो जहान है। मैंने बोला भाई दे दो एक गिलास पानी, ठंडा ठंडा एक गिलास पानी निकाला, दिया, मैंने एक गिलास पानी पिया, क्लियर है, बहुत मज़ा आया। मेरी वांट्स बहुत हाई थी और इतनी हाई थी, वांट्स इतनी हाई होगी सेटिस्फेक्शन लेवल भी उतना हाई होगा, है ना, तो सेटिस्फेक्शन लेवल रिसीव करेंगे उतना हाई होगा। तो सेटिस्फेक्शन लेवल बड़ा, इतने वांट्स थी, सेटिस्फेक्शन लेवल इस लेवल का मिला। सौ रुपये पे कर रहा था मैं, पे करा मैंने, लिया उसको। अब मेरे को प्यास तो पूरी बुझी नहीं है भाई मेरी, लेकिन नेक्स्ट ग्लास ऑफ वाटर के लिए मैंने सोचा कि यार एक काम करते हैं, घर पे जाके पी लेंगे, अब इतना तो है कि अब ये सर्वाइव कर सकते हैं, है ना भाई, एक glass next glass of water मत लगाओ, एक ग्लास है चलो ठीक है। बोला सर ले लो, क्या हुआ, अभी एक बहुत ही प्यास लगी थी आपको, तो एक गिलास पानी में क्या आपकी प्यास बुझ गई? मैं कहूँगा नहीं यार महंगा है, मैं कहूँगा नहीं यार महंगा है, यही तो बोलूँगा मैं। तो बोलेगा सर महंगा उस टाइम नहीं लगा जब पहले गिलास आपने पानी पिया, महंगा तो भैया सौ रुपये का तो उस टाइम भी था, सौ रुपये का तो अब भी है। तो जब महंगा मैं आप बोल रहे हो तो महंगा उस टाइम पे क्यों नहीं था? उस समय वांट्स ज्यादा थे, सौ रुपये ये था मेरे लिए और वांट्स मेरे लिए ये था। मैंने देखा मेरा सेटिस्फेक्शन लेवल मेरे जो मैं पे कर रहा हूँ उससे ज़्यादा रिसीव कर रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं मैं अभी भी बेनिफिट में हूँ, तो चलो भैया बाय करते हैं। और फिर उसके बाद नेक्स्ट ग्लास में क्या होगा, पेमेंट तो उतनी करूंगा, but because of law of diminishing marginal utility, मतलब समझ रहे हो, कॉन्टिन्यूसली कंजम्पशन करने से next unit satisfaction level fall होता है, बताया था। तो अब मैं जब सेकंड ग्लास ऑफ वाटर लूंगा तो पेमेंट तो उतनी करूंगा, बट सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होगा, फॉल होगा। तो देखूंगा यार मेरा पेमेंट ज़्यादा है, ये मज़ा उतना नहीं आएगा सौ रुपये के बराबर अब तो। तो कहूँगा भैया अब मत लगाओ, महंगा है। महंगा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि जो मैं पे कर रहा हूँ उससे कम मैं रिसीव कर रहा हूँ, बट पहले जो मैंने पे करा उससे ज़्यादा मैं रिसीव कर रहा था, क्योंकि स्टार्टिंग में सेटिस्फेक्शन लेवल मुझे काफ़ी हाई मिली थी। बट अब कंटिन्यूसली कंजम्पशन करूंगा तो because of law of diminishing marginal utility next unit satisfaction level क्या मिलेगा मुझे? कम मिलेगा। तो इसलिए मेरा पेमेंट मुझे ज़्यादा लग रहा है, तो मैंने उससे रिजेक्ट कर दिया, बोला नहीं भाई। समझ में आया आपको? क्लियर है? हाई प्राइस, प्राइस कितना था? Hundred rupees. कितने यूनिट का कंजम्पशन करा? One glass of water. Price ज़्यादा था सौ रुपये पे। क्लियर है बच्चे? हम्म चलिए, प्राइस हंड्रेड रुपीज था, क्वांटिटी एक ग्लास, ठीक है। नेक्स्ट सिचुएशन, सेम सिचुएशन, पूरी कहानी रिपीट नहीं करूंगा। अब नेक्स्ट एग्जांपल ले रहा हूं, यही यही एग्जांपल है, प्यास का ये, बस का ये, उतरा पानी वाले के पास गया। अब वो मुझसे कहता है कि सर पांच रुपए गिलास पानी है। अगर ये केस हो मेरे सामने तो मैं देखूंगा यार पांच रुपए का पेमेंट ये है, ये पेमेंट है, और वांट्स इतनी हाई है, सेटिस्फेक्शन लेवल ये मिल रहा है। बोलूंगा भाई दो, मैंने एक गिलास पानी पिया, तो सर नेक्स्ट ग्लास दो, लोगे? मैं भाई बिल्कुल दो यार नेक्स्ट ग्लास भी। क्यों? प्राइस फाइव रुपीज है, अब क्या अब मेरा सेटिस्फेक्शन लेवल गिरेगा नहीं, नहीं नेक्स्ट ग्लास से गिरेगा because of law of diminishing marginal utility, but गिरेगा बट मेरी पेमेंट तो लो है ना, बट मेरी पेमेंट कंपेरेटिवली तो हाई मिल रहा है ना मुझे, तो भैया दो। सौ रुपए था पहले इतना, गिरते ही मेरा सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो गया, मैं यानी यार पेमेंट ज्यादा है, बट अब पांच रुपए पेमेंट है, प्राइस लो है, तो अगर मैं सेटिस्फेक्शन लेवल गिर भी रहा है बट प्राइस से कंपेरेटिवली तो अब अभी है, जितना पे कर रहा हूँ उससे ज्यादा मैं रिसीव करता रहा हूँ। बोलूँगा एक गिलास और लगाऊँ, पिया, बोला सर एक गिलास और, मैंने बिल्कुल जी, this one, payment तो वही है। तो प्राइस ज़्यादा लो होने की वजह से मेरा सेटिस्फेक्शन लेवल अगर लो भी हो रहा है तो मेरे लिए लॉस नहीं है। Three glass of water consume कर लिया, फोर ग्लास में सर एक और ग्लास दे दूं, मैं नहीं भाई महंगा है, पांच में ज़्यादा लग रहे हैं। क्यों? अब because of law of diminishing marginal utility. Clear है? जब प्राइस पांच रुपये हुआ तो three glass of water consume कर लिया, तो प्राइस फॉल हुआ तो डिमांड क्या कर रहा हूं मैं? जब प्राइस फॉल हुआ तो डिमांड क्या करा मैंने? राइज कर दिया, because of law of diminishing marginal utility. समझ में आई बच्चे कहानी है? बताओ कहानी समझ में आई या नहीं आई? आइए अब पढ़े इसको, क्या कह रहा है? कह रहा है explain the causes behind the law of demand. Law of demand के पीछे क्या कॉजेस है, क्या रीजंस है? तो फर्स्ट क्या कहता है, This law states that when a consumer consumes more and more unit of a commodity, क्या कह रहा है? पहले किसको एक्सप्लेन कर रहा है? Law of diminishing marginal utility की डेफिनेशन दे रहा है ये। क्या कह रहा है? This law, ये law state that when a consumer consume more and more unit of a commodity, marginal utility means satisfaction derived from successive units, next units goes on decreasing. ये समझ में आया क्या है? इसने law of diminishing marginal utility की डेफिनेशन को डिफाइन करा है। मेरी बात समझ रहे हैं बच्चे? नहीं आई बात समझ में? तो पता लगा law of diminishing marginal utility क्या होता है। अब आगे इसको law of demand से कनेक्ट करेगा। As for example of the hungry man gets maximum utility from the first chapati and lesser utility from the second chapati and so on. Demand depends on the utility or usefulness of a commodity to the consumer. आगे आगे क्या कहता है उसे समझो। If he gets more satisfaction, उसको सेटिस्फेक्शन में ज्यादा मिल रहा है, he will pay more. Clear है बच्चे? अगर सेटिस्फेक्शन में ज्यादा मिल रहा है तो ज्यादा मैं पे करने के लिए रेडी हूं। And he gets less utility, he will buy at a lower price. अगर सेटिस्फेक्शन लेवल कम मिल रहा है तो मैं इतना ज्यादा क्यों पे करूंगा, पेमेंट भी कम ही करूंगा। Since additional utils give him the lesser utility because of law of diminishing marginal utility, he will buy additional unit only at the lower price. वो एक और एडिशनल यूनिट खरीद पाएगा क्योंकि जब प्राइस कम होगा, प्राइस अगर कम है तो एक और एडिशनल खरीदूंगा तो कोई दिक्कत नहीं, मेरा सेटिस्फेक्शन कम भी हो रहा है तो प्राइस से कंपेरेटिवली ज्यादा है, तो लोअर प्राइस पे मैं एडिशनल प्रेफर करूंगा। And this is the law of the demand which state that the demand for a commodity is more at a lower price and less at a higher price. Thus, law of the diminishing marginal utility explains the demand slope of the demand curve. Clear है बच्चे, समझ में आ गया आपको? क्लियर है? चलिए सेकंड पॉइंट क्या कहता है, इस पे आएंगे अभी, ठीक है, चलो इसको भी पकड़ लेते हैं अभी। सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, ये बहुत आपका आगे चल करके इंडिफरेंस कर्व में बहुत जबरदस्त तरीके से आप पढ़ेंगे, substitution effect, income effect and price effect. अभी बहुत शॉर्ट में बता रहा हूं मैं आपको, लेकिन आगे चल करके मान के चलिए कि एक पेज का सिर्फ डायग्राम ही बनेगा इसका, और हंड्रेड परसेंट पेपर में आने के इसके चांसेस भी हैं। इसलिए आ, अभी मैं उतने डिटेल में नहीं जाऊंगा, जब मेरा टॉपिक आएगा इंडिफरेंस कर्व, तब मैं उसके अंदर price effect equals to income effect plus substitution effect in the case of normal goods, in the case of inferior goods, और आपके पास में rise in the income of the consumer and fall in the income of the consumer, या फिर rise in the price of the given commodity and fall in the price of the given commodity. ये सारे केसेस डिस्कस करूंगा, बट उस सिचुएशन में करूंगा। अभी मेरा टॉपिक डिमांड का है, सिर्फ मैं causes behind the law of demand discuss कर रहा हूं, उतना ही बताऊंगा जितना कि कंटेंट के लिए रिक्वायरमेंट है। क्लियर है बच्चे? देखिएगा सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या होता है बच्चे। Substitution effects refer to the substituting the one commodity in place of the other when it's become the relatively cheaper.
देखिए बच्चे, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट जनरली क्या है कि आप अज्यूम कर लीजिए, जब आप एक कमोडिटी के प्लेस पर आप दूसरी कमोडिटी को यूज करते हैं तो उसे को क्या बोलते हैं? Substitution effect. Like ball pen आप लिखते हैं बट बॉल पेन नहीं है, आप देरी हो रही है जाने में एग्जाम में आपको, तो आपको जेल पेन मिला तो आपने क्या करा, जेल पेन ले लिया और उसी से अपना पेपर लिख दिया। तो क्या करा आपने, बॉल पेन को सब्स्टिट्यूट कर दिया जेल पेन से, इसको क्या बोलते हैं? सब्स्टिट्यूट करना। क्लियर है बच्चे? लाइक एग्जाम आप मार्केट में फ्रूट लेने गए बट एक फ्रूट आपको बड़ा महंगा नजर आ रहा है, तो आपने क्या करा, छोड़ो घर में फ्रूट तो लेके जाना है बच्चों के लिए, लेकिन आप एक फ्रूट बड़ा महंगा आ रहा है तो क्या करा, चलो दूसरा फ्रूट ले लेते हैं, है ना। पचास रुपए लेके गए थे, पता लगा दो सौ रुपये किलो मिल रहा है, क्या आएगा इसमें, कौन खाएगा, तो ऐसा कुछ देख लेते हैं जो पचास साठ सत्तर अस्सी के आसपास हो, है ना। तो क्या होता है बच्चे, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट इसे कहते हैं कि जब प्राइस आपका बढ़ता है, क्लियर है, तो कंज्यूमर क्या करता है कि दूसरे कमोडिटी की तरफ शिफ्ट हो जाता है। और ये इससे तो फिर जो ओरिजिनल कमोडिटी है जिसकी डिमांड की मैं बात कर रहा हूँ, जो आप लेने गए थे, उसकी डिमांड बेसिकली क्या हो गई, आप एप्पल लेने गए बट उसकी प्राइस हाई थी, क्लियर है ना। अब एप्पल के जगह पर आपने कोई और फ्रूट्स, आपने आपने मैंगो सोचा कि मैंगो ले लेते हैं, मैंने कहा ना दोनों सब्स्टिट्यूट है भाई, बट फिर भी फ्रूट्स के अंदर तो सब्स्टिट्यूट ही है, फ्रूट फ्रूट से सब्स्टिट्यूट कर दिया। आपने बोला कि भाई मैंगो आप जो है आ, ले लेते हैं, थोड़ा सा सीजन में भी और रेट भी सही है, तो एप्पल की डिमांड क्या हुई, कम हो गई। क्यों? प्राइस इसका इंक्रीज हुआ था। क्यों? क्योंकि आप सब्स्टिट्यूट हो गए दूसरी चीज़ों के ऊपर। अगर कोई फ्रूट ही नहीं मार्केट में, एक लौता फल यही है, तो प्राइस बढ़ भी गया तो दे दो भाई, डिमांड। लेकिन आपके पास सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है तो क्या होगा, आप उस पर सब्स्टिट्यूट हो जाएंगे। तो बेसिकली एप्पल की डिमांड क्या हो गई, कम हो गई ना, तो इसको आप क्या बोलते हैं, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। क्लियर है बच्चे, क्या बोलेंगे इसको आप? अगर प्राइस लो हो गई, प्राइस कम हो गई, तो अगर आप कुछ और भी लेने वाले थे, पहले तो वो लेंगे लेंगे वन के जी, और कुछ और भी लेने वाले थे, सोचेंगे थोड़ा प्राइस इस पर लग देते हैं, तो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट में क्या होगा, कहीं और की भी चीज़ें इस पर लग जाएंगी, तो डिमांड बढ़ जाएगी। तो एक सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट की वजह से प्राइस जब हाई होता है तो डिमांड लो हो जाता है, कि लोग शिफ्ट हो जाते हैं, और प्राइस लो होता है तो डिमांड हाई हो जाते हैं। दूसरे पे जो खर्चा करना है वो भी उस पर खर्च करके आ जाते हैं। क्लियर है बच्चे? Substitution effect refer to the substituting one commodity in place of the other when it's become relatively cheaper. When price of the given commodity falls, it become uh, is it becomes relatively cheaper as compared to its substitute. Clear है? For example, the price of the commodity say Pepsi falls with no change in the price of its substitute Coke. Pepsi सस्ता हो गया, बट कोक तो अपनी जगह वही है। पेप्सी कोक क्या है, सब्स्टिट्यूट है, है ना। पेप्सी सस्ता हो गया तो क्या होगा, कोक पीने वाले बोलेंगे यार पेप्सी ठीक है यार, एक ही लगभग लगभग सेम ही तो टेस्ट है, चलो पेप्सी पियेंगे। तो पेप्सी की डिमांड क्या होगी, बढ़ गई। इसे क्या बोलेंगे, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। क्लियर है बच्चे?
Then Pepsi will be become relatively cheaper and will be the substitute for Coke. Demand for Pepsi will rise. Clear है बच्चे, समझ में आया ये आपको? नेक्स्ट क्या कह रहा है, इनकम इफेक्ट। बच्चे बेसिकली इनकम आपका जो है ना, आ, दो टाइप की इनकम होती है। When the price of the given commodity falls is the increase in the purchasing power, real income. देखो रियल इनकम एक होता है मनी इनकम, एक होता है रियल इनकम, ठीक है। मनी इनकम तो ये होता है कि आपके पॉकेट में कितना पैसा पड़ा हुआ है, कितने रुपए कमाते हैं, कितने रुपए आपके आता है, इसे क्या बोलते हैं, मनी इनकम। उससे कितनी खरीदारी कर सकते हो आप, ठीक है, उसे क्या बोलते हैं, उसे रियल इनकम बोलते हैं। परचेसिंग पावर, खरीदने की क्षमता कितनी है आपके पास में, उसे क्या बोलेंगे हम, रियल इनकम। अब जो कोई चीज़ सस्ती हो जाती है ना, तो उसका मतलब ये नहीं मेरे जेब में पैसा ज़्यादा हो गया, नहीं, उसी को खरीदने की क्षमता मेरी बढ़ जाती है। तो मेरी मनी इनकम नहीं इंक्रीज होती है, मेरी रियल इनकम इंक्रीज होती है, परचेसिंग पावर राइज होती है। समझ में आया क्या कहा मैंने? मैं फिर से बताता हूँ, दो तरह की इनकम होती है, money income and real income. देखो एक होता है बच्चे मनी इनकम और एक होता है आपका रियल इनकम। क्लियर है? मनी इनकम मीन्स आपके पास सैलरी कितनी है, लाइक like आपके पॉकेट में हंड्रेड रुपीज है, ठीक है, क्लियर है। और आप इस हंड्रेड रुपीज में वन के जी आप एप्पल बाय कर सकते हैं। एप्पल है, इसका रेट क्या है, हंड्रेड रुपीज पर केजी। तो आपके पास में कितने पैसे पड़े, हंड्रेड रुपीज। आप परचेजिंग पावर कितने कितने आप एप्पल खरीद सकते हैं, हंड्रेड रुपीज पर केजी, तो आप वन के जी खरीद सकते हैं। क्लियर है? अब क्या हुआ, प्राइस फॉल हुआ फिफ्टी रुपीज पर केजी, तो क्या आपके पॉकेट में पैसा पैसा उतना ही रहेगा या कुछ फर्क पड़ेगा इसको? ये तो उतना ही रहेगा। तो अब आप कितना एप्पल बाय कर सकते हैं, टू के जी। इसका मतलब ये हुआ कि आपकी मनी इनकम में तो कोई चेंज नहीं आया, बट प्राइस फॉल होने से आपकी जो रियल इनकम होती है, परचेसिंग पावर होती है, वो बढ़ जाती है, ज़्यादा मात्रा उसके आप ले सकते हो। क्लियर है? तो इस वजह से क्या होता है, प्राइस कम होने से आप ज़्यादा डिमांड करते हो because of increase in real income और purchasing power of the consumer. Clear है बच्चे, समझ में आया आपको ये? क्लियर है ना? तो क्या कह रहा है ये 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 कह रहा है आपसे Income effects, income effects का मतलब ये हो गया कि प्राइस फॉल होता है तो फिर हमारी परचेसिंग पावर, रियल इनकम हमारी राइज हो जाती है, तो हम उसको ज़्यादा खरीद सकते हैं। तो कम कीमत पर ज़्यादा खरीद रहे हैं, this is the law of demand. अब प्राइस जब इंक्रीज हो जाएगा, सेम इनकम है, प्राइस क्या हुआ two hundred rupees per K G. कितनी क्वांटिटी ला पाओगे भाई, आपके पास पैसा तो उतना ही है, हाफ के जी। तो जब प्राइस आपका डिक्रीज होता है तो परचेसिंग पावर बढ़ने की वजह से आप ज़्यादा खरीदते हो, प्राइस जब रिड्यूस हो इंक्रीज होता है तो परचेसिंग पावर रिड्यूस होने की वजह से कम खरीदते हो। क्लियर है? इसको हम क्या बोलते हैं, इनकम इफेक्ट। इनकम इफेक्ट में किस इनकम की बात कर रहा हूं, real income, not a money income. Money income में तो कोई फर्क नहीं पड़ता आपको। क्लियर है बच्चे? Income effect refer to the effect on the demand. Income effects refer to the effect on the demand in when real income, बात किसकी कर रही है, real income. When real income of the consumer change due to change in the price of the given commodity. भैया अगर किसी कमोडिटी की प्राइस चेंज होती है तो आपके मनी इनकम में कोई चेंज नहीं आता है, बट आपके रियल इनकम में चेंज आता है, मीन्स आपके परचेसिंग पावर में चेंजेस आते हैं। When price of given commodity falls, it increase the purchasing power of the consumer. As a result, he can purchase the more of the given commodity with the same money income. समझ में आई बच्चे कहानी है? क्लियर है? क्लियर है? सेम मनी इनकम में वो पहले से ज्यादा खरीद सकता है। क्लियर है? कोई डाउट? समझ में आया आपको ये? आगे बढ़े बच्चे। प्राइस इफेक्ट इक्वल्स टू एक इक्वेशन बता रहा है आपसे, वो इसमें एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है, आगे डिस्कस करेंगे इसको बहुत डिटेल में। तो price effect equals to income effect plus substitution effect, ये बात कह रहा है आपसे, ये इस इक्वेशन की बात कर दी। Price effect equals to income effect plus substitution effect. इसका क्या मतलब है वो मैं बता देता हूं। Price effects equals to income effects plus substitution effects. Clear है बच्चे? ये ये क्या चीज़ है जरा समझिए। प्राइस है कमोडिटी की, ठीक है। प्राइस क्या है, हंड्रेड रुपीज, और demand, ठीक है बच्चे। हम्म अब प्राइस बच्चे हंड्रेड रुपीज़ है और मेरे पास में मेरे जो मनी इनकम है, प्राइस बढ़ा, ठीक है, एप्पल का डिमांड किसका है, एप्पल के डिमांड कर रहा हूँ मैं, ठीक है, और प्राइस इसका राइस हुआ, तो मेरे माइंड में क्या चला कि मैं इसका पहले जो है ना, पहले टेन रुपीज़ प्राइस था, तो मान के चलो मैं पहले टेन के जी बाय करता था, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, टेन के जी बाय करता था, मैंने कहा प्राइस बढ़ गया, प्राइस इसका हो गया दो सौ रुपये या प्राइस इसका हो गया वन फिफ्टी रुपीज़, तो मैं कह रहा भाई प्राइस तो बढ़ गया, प्राइस कितना बढ़ा साफ नजर आ रहा है, price in the price is fifty rupees, पचास रुपये बढ़ गया। तो एज अ कंज्यूमर मेरे अंदर क्या आएगा, एक तो यार अब मेरे पास में एक तो क्या होगा कि मेरी परचेसिंग पावर कम हो गई, क्या हुआ मेरे पास में साथ में मेरी रियल इनकम, ठीक है ना, वो अब कम हो गई है। तो जि, जितने पहले मेरे पास पे थाउजेंड रुपीज़ था, थाउजेंड रुपीज़ था, सौ रुपये प्राइस था, दस किलो ले लेता था, सौ रुपये एक किलो का दस किलो ले लिया, हज़ार रुपये खर्च कर देता था। अब प्राइस हो गया डेढ़ सौ रुपये, अब मैं दस किलो ले पाऊंगा, पंद्रह सौ रुपये का आएगा, कहाँ है मेरे पास में, मेरी परचेसिंग पावर क्या हो गई, रिड्यूस हो गई। तो परचेसिंग पावर रिड्यूस हो गई, तो उसकी वजह से मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं नहीं ले पाऊंगा इसको इतना, तो मैंने कुछ क्वांटिटी इसकी सेक्रीफाइस करी, ठीक है, due to decrease in real income, ठीक है बच्चे। मैंने बोला भाई मैं इसको अफोर्ड नहीं कर सकता हूं, तो मैंने एक काम करा इसमें से कि थ्री के जी की क्षमता नहीं है, मैं नहीं लेता, ठीक है, परचेसिंग पावर नहीं है मेरी। एंड सेकंड मैंने ये करा, एक काम और करा मैंने इसमें से कि फाइव के जी, मैंने बोला कि यार ये एक्सपेंसिव है, तो एक काम करते हैं मैंगो ले लेते हैं थोड़ा सा, है ना, मैंगो ले लिया, यहाँ से कुछ क्वांटिटी मैंने कम और कम कर दिया, ठीक है, बात समझ रहे हैं आप। मैंगो तो हंड्रेड रुपीज़ का ही था, ये डेढ़ सौ का आ रहा है, मैंगो ले लेते हैं। तो क्या हो गया, मैंगो ले लिया मैंने फाइव के जी, ठीक है बच्चे, क्लियर है। तो आप बताओ, तीन किलो तो मैंने कुछ और ले लिया, फाइव के जी मैंने कुछ और ले लिया, टोटल कुल मिला करके मैं अब इसकी सिर्फ टू ही के जी लेके घर जा रहा हूँ। तो इसकी क्वांटिटी कितनी रिड्यूस हुई, डिमांड एप्पल कितनी रिड्यूस हुई, एट के जी रिड्यूस हुई। किसकी वजह से रिड्यूस हुई, इनकम इफेक्ट या सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट की वजह से, या दोनों की वजह से? हाँ, परचेसिंग पावर कम होने की वजह से इतना कम ले ले रहा हूँ, या फिर मैं सब्स्टिट्यूट होने की वजह से इतना कम ले रहा हूँ, या दोनों की वजह से? दोनों की वजह से। जब प्राइस बढ़ा तो कुछ तो मेरी खरीदने की शक्ति कम हुई थी, कुछ मैं दूसरी तरफ भी चला गया था। तो इसलिए क्या कह रहा है ये, इनकम प्राइस इफेक्ट्स, जो प्राइस का इफेक्ट पड़ा वो कितना पड़ेगा, income effects plus substitution effect. Clear है बच्चे, समझ में आया आपको ये? क्लियर है? अब नेक्स्ट बच्चे क्या कहते हैं, point number four, additional customers. Additional customer मतलब क्या होता है कि ऐसे कुछ लोग जो कि अभी तक उसको अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे। लाइक मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि आईफोन के रेट डाउन हो जाए और नॉर्मल जो बाकी फ़ोन है उसके बराबर आ जाए, तो हो सकता है कि हम और आप में से बहुत सारे लोग उसको ले लेंगे, क्योंकि जो अब तक अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे वो भी उसको अफोर्ड करने ले जाएंगे, तो एडिशनल कस्टमर ऐड हो जाएंगे। और जब एडिशनल कस्टमर उसके अंदर ऐड हो जाएंगे तो नंबर ऑफ कंज्यूमर उसका बढ़ जाएगा, उसकी डिमांड बढ़ जाएगी। तो प्राइस फॉल हुई तो एडिशनल कस्टमर ऐड हुए एंड डिमांड राइज हुई। तो ये रीजन तो है law of demand का। क्लियर है बच्चे? प्राइस इंक्रीज हुई तो कुछ कस्टमर के बजट से बाहर चला जाएगा, तो नंबर ऑफ कंज्यूमर कम होंगे, डिमांड कम होगी। तो ये तो कहता है law of demand, price rise हो रहा है डिमांड कम होना चाहिए, प्राइस फॉल हो रहा है डिमांड ज्यादा होना चाहिए, because of additional customer. Clear है बच्चे, समझ में आया आपको ये? When price of commodity falls, many new consumers who were not in a position to buy it earlier due to its higher price start purchasing it. In addition to new customers, old consumer of the commodity start demanding more due to the its reduce the price. Clear है बच्चे? Clear है? अब क्या है डिफरेंट यूजेस।
अब कुछ ऐसी कमोडिटी होती है जिसके यूजेस सेवरल यूजेस होते हैं, बहुत सारे यूजेस होते हैं। लाइक एग्जांपल भी लिया था मैंने मिल्क का। मिल्क का यूज़ कहाँ कहाँ पर है? दही में है, घी में है, स्वीट्स में है, पनीर में है। इलेक्ट्रिसिटी, अब देखो इलेक्ट्रिसिटी सिर्फ लाइट के लिए पहले इसकी ज़रूरत थी क्या भैया रात को रोशनी कैसी हो, तो उसके लिए इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट थी। बट अब उसके यूजेस देखो कहाँ कहाँ तक है। मैं पढ़ा भी रहा हूँ आपको उसकी हेल्प से, लाइव क्लासेस ले रहा हूँ जहाँ यहाँ पर घर तक जा रहे हैं उसकी हेल्प से। गर्मी को भी कम करने के लिए एसी भी यूज़ कर लिया, सेवरल यूजेस हो गए। बहुत सारी मशीनरी, बहुत सारी कटिंग की मशीनरी, काटने की बहुत सारी फैक्ट्रियाँ, सब कुछ चलती है इलेक्ट्रिसिटी से। सेवरल यूजेस है। मैं अपने घर की बात कर लेता हूँ, फ्रिज में यूज़ है, बाकी और अदर चीज़ों में यूज़ है, फ़ैन और और एंटरटेनमेंट के लिए टेलीविजन वगैरह में भी यूजेस उसके है ही, मिक्सर वगैरह में भी उसका यूज़ करते ही हैं। प्राइस जैसे ही बढ़ जाएगा ना, तो अब हम अपने घर में से बहुत सारी चीज़ों से इसकी डिमांड कटौती करेंगे और एकदम से डिमांड क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्लियर है बच्चे? तो कह रहा है some commodity like milk, electricity etcetera have the several uses, some of which are more important than the other. इसमें से कुछ दूसरे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लाइक अगर इलेक्ट्रिसिटी में एक्सपेंसिव हो जाए तो हम लाइट तक और फैन तक रखेंगे उसको, एसी भी हम अवॉइड करेंगे, और ये मिक्सी वगैरह ये सारी चीज़ें तो हम अवॉइड कर देंगे। When price of such goods as milk increase, its use the only restricted to the most important purpose, say drinking, and demand for less important uses. अगर प्राइस बढ़ता है तो फिर जो लेस इंपॉर्टेंट वाली चीज़ें हैं, अब मिठाई उठाई ये सब चीज़ों को आप छोड़ दोगे। दूध का इस्तेमाल जो आपके लिए बहुत नेसेसरी है, लाइक अगर टी है या फिर आपको दूध पीना है, वहीं तक रखोगे, तो डिमांड क्या हो जाएगा इसका, कम हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है बच्चे? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, what is the meaning of expansion of demand. अब आपको इस टॉपिक को बिल्कुल फ्रेश माइंड से समझना, क्योंकि एक नया लॉजिक है, नई तरीका है। हर क्लासेस में कोई टॉपिक सवा घंटे चले जाए तो सवा घंटा खींच दूंगा, बीस मिनट होता है बीस मिनट पे। अभी टॉपिक स्टार्ट करूंगा तो मुझे इसकी इस टॉपिक को एंड करने में कम से कम आधा घंटा तो पौने घंटा चाहिए, तो क्लास अगली क्लास मेरी कोलैप्स हो जाएगी, ठीक है ना। तो इसलिए नेक्स्ट क्लासेस में इसको हम आगे कवर करेंगे। हाँ, बोल सकते हो डिस्पोजेबल। वैसे डिस्पोजेबल इनकम क्या होता है मनन? अपने इनकम में से आप टैक्स को डिडक्ट कर देते हैं तो डिस्पोजेबल इनकम होता है। लाइक आपके एक लाख रुपए सैलरी है, दस हज़ार रुपये आपने गवर्नमेंट को टैक्स पे कर दिया, अब खर्च करने के लिए बचे कितना पे, नब्बे हज़ार रुपये, इसको कहते हैं डिस्पोजेबल इनकम। हाँ, आप बोल सकते हो अपने मनी इनकम को डिस्पोजेबल इनकम। ठीक है बच्चे, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you ji, thank you so much.